देश में लगभग 60% महिलाएं काम में इतनी व्यस्त हो जाती हैं कि वो खुद पर कभी ध्यान भी नहीं दे पाती हैं खास करके आप देखेंगे तो working woman इसका असर सीधा उनकी सिहत पर पड़ता है महिलाएं खुद को लेकर के इतनी लापरवाही करती हैं लापरवाही वर्ड सर गरभावस्था के वक्त भी महिलाएं पौश्टिक खाना नहीं खा पाती हैं जिससे की मा और बच्चे दोनों को कुपोशन का शिकार होना पड़ता है और हमारे देश में लगभग महिलाओं को एनीमिया की शिकायत होती है एनीमिया यानि की शरीर में बलड की कमी वैसे बहुत से पुरुशों को बच्चों को भी होती है पर मैक्सिमम महिलाओं को होती है क्योंकि इनको मन्तली मासिक धर्म का भी सामना करना पड़ता है इसकी वज़ा से इनके शरीर में बलड की कमी होती रहती है हार्मोनल चेंजेज होते रहते हैं तो बहुत जरूरी है यह बारे में हम बताने जा रहे हैं कि किन किन चीजों का सेवन करेंगे तो आपके शरीर में कभी भी ब्लड की कमी नहीं होगी नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के अपने इस यूटूब चैनल जीवन जीने की कला में प्लीज आप सभी वीडियो को लाइक शेर और कमेंट कर दें ताकि अन्य लोगों तक वीडियो पहुंच सके हमें बहुत खुशी होगी सबसे पहले जो चीज का आपको सेवन करना है वो है पालक जी हाँ पालक की साग माताओं बेहनों को जरूर खाना चाहिए पालक में कैलिश्यम विटामिन ए विटामिन बीनाइन विटामिन विटामिन सी, आईरन, फाइबर, बीटा के रोटीन ये सब ही पाये जाते हैं जो की शरीर को स्वस्थ रखने के लिए बहुत जरूरी है और इसमें से जो आईरन की हमने बात की ये सबसे इंपोर्टेंट है अगर इनीमिया की किसी को शिकायत है तो इनीमिया की शिकायत को दूर करने के लिए यह मस्ट इंपोर्टेंट है कि आपके शरीर में आयरन की आप पूर्ती होती रहे और इसके लिए पालक बहुत अच्छा अश्रोत है यह आखों की भी क्यार करता है तो माताओं बहनों को खास करके बहुत जरूरी रूप से पालक कासे बन करना चाहिए और बहुत जरूरी हो जाता है इसके अलावा सोयाविन जी हां आयरन और प्रोटीन से यह भरपूर होता है और साथी साथ लाल रक्त कोशिकाओं का निर्मान करने में शरीर में मदद करता है तो यह सभी चीजें एक बच्चे के लिए भी बहुत जरूरी है और बुजुर्ग के प्रोटी करने के साथ ही और दोबारा सक्रिय बनाता है हम आपको कुछ एक चीजें और बताते जा रहे हैं वैसे तो तिन और शदियों से भी आपका काम होता जाएगा लगातार सेवन करेंगे तो लेकिन इसलिए कि किसी किसी के लिए कोई चीज अगर वर्जित हो या कुछ पसंद न हो या महंगा लग रहा हो तो आप उसके अल्टरनेटिव का भी इस्तेमाल कर सकती हैं लिखते जाएए क्या क्या बताया हमने आपको आपको बताया पालक पालक का सेवन कीजिए सबसे पहले जिहां पालक बेश्ट है इसके अलावा सोयाबिन का और लाल चुकंदर का जी हां लाल रंग का जो चुकंदर होता है उसको लेकर करके आईए इसमें बलड बनाने की बहुत अच्छी शमता होती है आपके शरीर में बलड की कमी नहीं होने देता है और इससे कच्छा सलाद के रूप में खाईए सबसे ज़्यादा फायदा करता है इसके अलावा ट करता है तमाटर तो टमाटर का सेवन जरूर किजे तमाटर का सेवन भी इसमें फायदे मंद होता है इसके अलावा आप गुड का सेवन की जिए हां गुड में भी आयरन की भरपूर मातरा पाई जाती है। जquest वह बलड की कमी की समस्या है डौक्टर से आपने चैका भी तो वो लोही की कड़ाही में खाना बनाना आपके लिए ज्यादा स्रेयश कर रहेगा लाफकारी रहेगा एनीमिया की कितनी भी पुरानी समस्या हो आपको होगी नहीं और हमारे भारत की महिलाओं को देखा जाए तो कभी न कभी इस बिमारी से दोचार होना ही पड़ता है क्य जब भी चाय पीना हो तो आप अशोक की पतियां घर पर ला लीजिए और उसकी चाय पिया किजिए आपको महावरी से रिलेटेड रसौली से रिलेटेड जितनी भी प्रोब्लेम्स हैं उसमें रहात मिल जाएगी तो यह आज की वीडियो रही आप सभी के लिए ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल को माध्यम से हमले करके आते रहते हैं ऐसी नई वीडियो जिए चैनल को सबस्क्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओं कर लीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिये दोस्तों के साथ फैमिली मेंबर्स के साथ जरूरत मंदों के साथ आपका एक शेयर बहुत से लोगों को लाब दे सकता है बहुत से लोगों के जीवन में बदलाव ला सकता है वो परिशान होंगे तो फायदा पहुंचा सकता है प्लीज कुछ सिकन लगा करके वीडियो को शेयर जरूर कीजिए फिलाल भी दालेते हैं आज की इस वीडियो से जुड़ेंगे नई वीडियो में तब तक खुश रहें स्वस्त रहें धन्यवाद नमस्कार दोस्तों